हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे एकदम खास्ता कुरकुरी और झटपट बनके तैयार हो जाने वाली mithimathri की रेसिपी। ये मठरी कोई भी बना सकता है, मैंने इतने आसान तरीके से बताया है, एकदम नया तरीका है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, ना तो मठरी तलते समय फूलेगी और ना ही टूटेगी। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं। पहले हम डो बनाएँगे। इसके लिए यहाँ पे एक परात लिया है, इसमें डालेंगे 1 cup मैदा। मैदा में ऐड करेंगे 2 चम्मच सूजी, थोड़ा सा 1 पिंच नमक जो कि इसके टेस्ट को बैलेंस करेगी। अब सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें डालेंगे 1/4 cup घी और घी को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस प्रोसेस को मोइन कहते हैं। मोइन करने से बहुत ही अच्छा खास्ता और कुरकुरा बनेगा। तो ये देखिए अच्छे से घी मिक्स कर लेने के बाद मुट्ठी में बांध के देखेंगे। अगर ये लड्डू जैसे बंध रहे हैं, ये देखिए, तो एकदम परफेक्ट मोइन हुआ है। अब हम इससे ज़्यादा घी और मिक्स नहीं करेंगे। अब हम इसका डो बनाएँगे। इसके लिए गुनगुना पानी लेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए इसका सख्त डो बना के तैयार कर लेंगे। पूरी पराठे के डो से भी ज़्यादा सख्त होना चाहिए। बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए इसे मिक्स करते हुए डो बना लेंगे। अभी इस समय डो को बहुत ज़्यादा मसलेंगे नहीं, बस इस तरह से मिक्स करते रहेंगे ताकि ये बहुत ही जल्दी कंबाइंड हो जाए। ये देखिए अभी गुथना नहीं है, आटे को रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे। तो डो बना लेने के बाद अब इस डो को ढक देते हैं ताकि ये अच्छे से सूजी डो में सेट हो जाए और इसके बाद हम इसे फिर से मसलेंगे। तो 15 मिनट तक रेस्ट के लिए रखा था और ये देखिए अब हम इसे जैसे डो बनाते हैं बिल्कुल अच्छे से नीड करेंगे और बहुत ही अच्छा परफेक्ट बन जाएगा ये डो। तो बिल्कुल ऐसे ही नीड करेंगे जैसे कि रोटी का डो होता है, बिल्कुल वैसा ही। ये थोड़ा सख्त है तो थोड़ी सी मेहनत लगेगी, लेकिन अच्छे से मसलते हुए हमने यहाँ पे डो बना लिया है। ये देखिए अब हम इसे बेलेंगे। तो बेलने के लिए हम चकले पर कुछ भी नहीं लगाएँगे, ना तो आटा या फिर तेल कुछ भी नहीं। इसे ऐसे ही बेलेंगे, ये देखिए, और बेलते हुए मोटी सी रोटी बना लेंगे। अब हम इसे फॉर्क की मदद से प्रिक कर देंगे। इस तरह से ये देखिए, पूरे में ऐसे प्रिक कर लेने के बाद मैंने यहाँ पे गोल शेप का कुकी कटर लिया है। आप चाहे तो छोटी सी कटोरी या छोटा सा ग्लास भी ले सकते हैं, उससे भी कट कर सकते हैं, या फिर किसी छोटे डब्बे का ढक्कन ले लें और इस तरह से गोल शेप में कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा पार्ट निकाल देंगे, इसे भी वापस से बेल के ऐसे ही बिस्किट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, किनारे से देखिए कितना मोटा है, मैंने बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है। अब हम इसे तलेंगे। तलने के लिए तेल यहाँ पे गरम हो गया है। मीडियम गरम तेल चाहिए, बहुत ज़्यादा गरम नहीं चाहिए। एक एक करके अब ये बिस्किट तेल में डालेंगे और इस तरह से हम इसे तेल में डालने के बाद थोड़ी देर तक सिकने देंगे। अभी हम इसे नहीं पलटेंगे, जब ये एक तरह से सिक जाएँगे तब हम इसे पलट लेंगे। एक ही बार में बहुत ज़्यादा कढ़ाई में नहीं डालेंगे, नहीं तो क्या होगा, तेल का टेम्परेचर डाउन हो जाएगा और ये अच्छे से सिकेगा नहीं और ये बिस्किट तेल पी लेगी तो बहुत ही बेकार सा बनेगा। और ये देखिए, अब ये कितने अच्छे से तेल के ऊपर फ्लोट कर रहे हैं तो ये एक तरफ से सिकने लग रहे हैं। अब हम इसे पलट देते हैं। थोड़ी ही देर में इसका कलर भी चेंज होने लगेगा। हमें इसे गोल्डन ब्राउन हो जाने तक तलना है। अलट पलट के सेकते रहेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम इसे अच्छे से तेल में तल लेंगे और अच्छे से इसे तलेंगे ताकि ये अंदर तक बिल्कुल बढ़िया से पक जाए। अब ये सिक चुके हैं तो इसे तेल में से निकाल लेते हैं और दो से तीन बैच में ये सारा बनके तैयार हो जाएगा। तो एक बार में मैंने सारा नहीं डाला था, दूसरे बैच में भी बना रही हूँ। और इसी तरह से हम इसे अलट पलट के दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक सेक लेंगे। मीडियम फ्लेम पर अलट पलट के हमने इसे सेक लिया है। ये देखिए, इसे भी तेल में से निकाल लेते हैं और जो एक्स्ट्रा पार्ट बचा था उसे भी बेल लिया हमने। बेल के इसी तरह से बिस्किट बना लिया है, उसे भी तल लेते हैं। और यहाँ पे मैंने सारे बिस्किट तल के तैयार कर लिए हैं। ये देखिए, बहुत ही कुरकुरे हैं। अब हम चाशनी बनाएंगे। चाशनी बनाने के लिए गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे। इसमें डालेंगे 1 cup चीनी। चीनी में ऐड करेंगे आधा cup पानी।
अब हम इसे पकाएँगे। स्पेचुला से चलाते रहेंगे जिससे कि चीनी जल्दी पिघल जाएगी। हमें यहाँ पे गाढ़ी चाशनी बनानी है, एकदम गाढ़ी। इसलिए पानी का इस्तेमाल ज़्यादा नहीं किया है। एक कप चीनी में आधा कप पानी डाला है। चीनी ये देखिए, घुल चुकी है पानी में अच्छे से। अभी हम इसे इसी तरह से पकाते रहेंगे। चीनी में थोड़ी बहुत इम्प्योरिटीज़ होती है। उसे ख़त्म करने के लिए हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा एक टेबल स्पून दूध डाल लेंगे। तो ये देखिए, झाग जैसे बनने लग रहा है तो इसका मतलब थोड़ी इम्प्योरिटीज़ है। अच्छे से ये चाशनी साफ़ हो जाए, इसके लिए इसमें दूध डालेंगे और थोड़ी देर तक इसी तरह से चलाते रहेंगे। ये जो झाग है, किनारे से जो मोटा झाग है, उसे निकाल लेंगे। ये चाशनी हमें गाढ़ी चाहिए। छः से सात मिनट लग जाएँगे इसे बनाने में। अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं। उंगली पर लेकर इसे चेक करेंगे और बिल्कुल मोटी तार बननी चाहिए। अब इस समय गैस का फ्लेम लो कर दिया है और स्पेचुला पे थोड़ा सा चाशनी लेके उसे उंगली से ऐसे चेक कर लेते हैं। ये देखिए, एकदम टाइट और गाढ़ी चाशनी की तार बनी है, मोटी तार। अब तुरंत ही गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और सारे बिस्किट इसमें डाल के चाशनी में मिक्स करेंगे। मिक्स करते रहेंगे। धीरे धीरे ये बिस्किट चाशनी सोख कर लेगी और चाशनी जैसे जैसे ठंडी होगी, इसके ऊपर चीनी की परत बन जाएगी। ये देखिए, बहुत ही आसान तरीके से हमने बनाया है। इसी तरह से फीकी बिस्किट बना लीजिए और इसे चाशनी में डिप करके मिक्स करते हुए ठंडा कर लीजिए। और ये देखिए, मार्केट में इसी तरह से बनती है, लेकिन वो बेली हुई नहीं होती है, बिस्किट की तरह नहीं होती है, उसे हलवाई हाथ पे चपटा करके बनाते हैं। कई बार ऐसा होता है कि तलते समय वो फूल जाती है और बिल्कुल पूरी जैसी हो जाती है और बहुत ज़्यादा खस्ता भी हो जाता है, जिससे कि बिल्कुल हलवाई जैसा नहीं बनता है। तो इस तरह से आप बनाइए, पहले बिस्किट बना लीजिए, इसके बाद इसे चाशनी में अच्छे से मिक्स कर लीजिए। बहुत ही बढ़िया बनेगी आपकी बिस्किट। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।